अस्सलामुअलैकुम साथियों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के लिए chatpate khatte aaloo की रेसिपी लेकर आई हूँ, बिल्कुल बाज़ार में मिलने वाली। तो आइए देरी किए बिना रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने आलू को छीलकर इसके टुकड़े कर लिया है, मैंने बॉईल नहीं किया है। आप चाहे तो बॉईल करके भी आलू के टुकड़े कर सकते हैं, मगर मैं इस तरीके से बनाती हूँ। अभी हम इसे बॉईल कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक खुले बर्तन में दो लीटर के करीब पानी लिया है। पानी को अच्छा गर्म होने दिया मैंने पहले। जैसे पानी गर्म हो गया, ये आलू के टुकड़े मैंने इसमें डाल दिए हैं। ये पाँच मीडियम साइज़ के आलू थे, इसके मैंने टुकड़े करके इसमें डाल दिए हैं और एक टेबलस्पून नमक मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अभी हम इसे बॉईल करने देते हैं। यहाँ पर मैंने एक बर्तन में तड़के के लिए दो टेबलस्पून कुकिंग ऑयल लिया है। कुकिंग ऑयल को हमें धीमी आंच पर गर्म करना है। सबसे पहले हम इसमें राई के दाने डाल देंगे। राई चटकने लगे थोड़ी तो हम इसके अंदर कड़ी पत्ता ऐड कर देंगे। इसे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, सब साथ में ही आप ऐड करेंगे। और हाफ टेबल स्पून मैंने लाल मिर्ची का पाउडर लिया है और नमक मैंने हाफ टी स्पून लिया है। ये मैंने हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर डाला है, कलर का इस्तेमाल नहीं किया है मैंने। इससे बहुत अच्छा कलर आ जाता है नेचुरली। हमें इसे धीमी आंच पे भुनना है ताकि ये मसाले बिल्कुल ना जलें। अब जो बॉयल्ड आलू हमने किए थे ना, उसके टुकड़े वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसके साथ मैंने दो टेबलस्पून के करीब पानी डाल दिया है। अभी हमें इसे भून लेना है ताकि मसाले आलू तमाम अच्छे से मिल जाएं। इसके साथ मैंने यहाँ पर इमली ली थी। इमली को साफ़ करके मैंने भिगो दिया था गर्म पानी में और इसकी मैंने पेस्ट बना ली थी। इसमें शक्कर वगैरह कुछ भी ऐड नहीं की है। आप इमली अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। खट्टी इमली हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, एज़ your choice. बस हमें इसे हिला के अच्छे से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर दम पे छोड़ देना है। बहुत ही झटपट से बनके तैयार हो जाते हैं ये आलू। तो ये देखिए हमारे आलू बनके तैयार हो गए हैं। ये मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा इसका टेक्सचर है और खाने में भी बहुत ही मज़ेदार बनते हैं, Na Koi Jhanjhat, फटाफट बन जाते हैं। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी आपसे जल्द ही एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।